तो आप सभी विद्यार्थियों का स्वागत है इस चैनल में। दोस्तों आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि GK की तैयारी कैसे करें, how to prepare GK for any competitive exam. आप यूपीएससी की तैयारी करते हो, जेपीएससी, jssc या फिर railway, बैंकिंग, ssc, पीओ, किसी की भी तैयारी करते हैं तो उस पे GK का एक बहुत ही बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है और GK के क्वेश्चन हर एग्जाम में आप लोगों को देखने को मिलेंगे। तो रोल तो रहता ही है, लेकिन GK की तैयारी आखिर करें कैसे, शुरुआत हम कहां से करें, ठीक है। आपने अभी अभी ट्वेल्थ पास किया है या फिर आप किसी भी क्लास में हैं तो GK को कैसे प्रिपेयर करेंगे, GK की तैयारी कहां से शुरू करनी चाहिए, आज मैं आप लोगों को बताऊंगा, ठीक है। तो मेरा नाम है मोहन कुमार, आप देख रहे हैं Mohan Sir यूट्यूब चैनल। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों ध्यान दीजिएगा कि ये जो GK है, देखो GK का मतलब हो गया जनरल नॉलेज। सबसे पहले मैं आप लोगों को यहां बता दूं कि GK जो होता है वो दो पार्ट में होता है। एक जो होता है उसको कहते हैं, ध्यान देना, एक को कहते हैं स्टैटिक पोर्शन। क्या कहते हैं? Static portion. मैं अभी बताऊंगा कि स्टैटिक पोर्शन क्या है। एक हो गया स्टैटिक पोर्शन और दूसरा होता है डायनामिक पोर्शन। दूसरा हो गया डायनामिक पोर्शन, ठीक है। स्टैटिक पोर्शन और डायनामिक पोर्शन ये दो भाग में होता है GK यानी जनरल स्टडी का अध्ययन, GK सामान्य ज्ञान का अध्ययन, ठीक है। तो स्टैटिक पोर्शन और डायनामिक पोर्शन ये दोनों में अंतर क्या है, ध्यान देना कि स्टैटिक पोर्शन कहने का मतलब वैसे GK या वैसे सामान्य ज्ञान जो बदल नहीं सकते, एक बार हो चुका है, ठीक है, या फिर वो फिक्स हो चुका है। तो जैसे कि मान लेते हैं आप लोगों से पूछ दिया जाएगा कि दुनिया में कितने महादेश हैं, तो ये तो चेंज नहीं ना होगा, ये तो हो गया स्टैटिक पोर्शन। या फिर पूछ देगा कि भारत में जैसे ताजमहल है उसको किसने बनवाया था, तो ये तो हो गया आपका स्टैटिक पोर्शन, ये तो चेंज नहीं होगा, तो इसको कहते हैं स्टैटिक पोर्शन। लेकिन वही यदि डायनामिक पोर्शन की बात करें तो डायनामिक पोर्शन एक उदाहरण देता हूं, जैसे कि पूछ देते हैं कि 2024 का जो ओलंपिक है वो कहां होगा, तो आप बताओ आने वाला जो है वो बदलता रहेगा, है ना। जैसे कि पूछ देगा कि जी ट्वेंटी का मीटिंग कहां होगा, है ना, जैसे शिखर सम्मेलन कोई होता है वो कहां होगा, ये कहां हुआ था, तो इस सबको कहते हैं डायनेमिक पोर्शन, मतलब जो बदलते रहता है, ठीक है, चेंज चेंज होते रहता है। और स्टैटिक पोर्शन का मतलब जो फिक्स होता है, एकदम स्थिर है, समझ में आ रहा है, तो इसको कहते हैं स्टैटिक पोर्शन। तो आप लोगों को दोनों को तैयार करना पड़ेगा GK के लिए। ऐसा नहीं कि आप बुक पढ़ के जाओगे कि हाँ हम पढ़ के आए हैं, लाल किला शाहजहां बनवाया है, तो सिर्फ ऐसा नहीं आने वाला है। तो सिर्फ इतना से काम नहीं चलेगा। वर्तमान में जो भी घटनाएं घटित हो रही है, भले वो आपके राज्य का हो, आपके देश का हो, या फिर आप पूरी दुनिया का हो, ठीक है, जो भी वर्तमान में घटनाएं घटित हो रही है इसको भी जानना जरूरी है। और इसी डायनामिक पोर्शन का दूसरा नाम होता है करंट अफेयर्स। समझ में आया?
इसी को कहते हैं करंट अफेयर्स। तो GK के लिए आप लोगों को स्टैटिक पोर्शन और करंट अफेयर्स दोनों को तैयार करना पड़ेगा। तो इसकी तैयारी कैसे करेंगे दोस्तों? स्टैटिक पोर्शन के लिए सबसे पहले आप बिगनर है, यानी अभी आपने कंपटीशन में कदम ही रखा है, समझ में आ रहा है, आपने अभी ट्वेल्थ पास किया है, तो आप लोगों को क्या करना है, एक लूसेंट की बुक ले लीजिएगा या फिर कोई भी एक सामान्य GK का आप लोगों को बुक ले लेना है। लूसेंट इस ज्यादातर स्टूडेंट्स प्रीफर करते हैं, तो आप एक लूसेंट का बुक ले लें और उससे शुरुआत करें, ठीक है। उससे शुरुआत करने से आप लोगों को धीरे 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 ऑटोमेटिक समझ में आने लगेगा कि हमको कहां क्या पढ़ने का जरूरत है और कहां मुझे और जानकारी चाहिए। आपके ललक जो है, आपकी अंदर से जो इच्छा शक्ति है वो धीरे धीरे और उत्पन्न होने लगेगी और आपको और कंटेंट का जरूरत पड़ने लगेगा और आप धीरे धीरे बुक्स ऐड करते जाओगे। समझ में आ रहा है? धीरे धीरे बुक्स क्या करोगे, ऐड करते जाओगे, हर एग्जाम का अलग अलग। लेकिन आप शुरुआत अभी करो, लूसेंट बुक खरीद लो और लूसेंट से ही आप शुरू करो। बात करें कि डायनामिक पोर्शन करंट अफेयर्स की तैयारी कैसे करें, ध्यान देना। करंट अफेयर्स की तैयारी स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि जब एग्जाम का फॉर्म भर देते हैं तब एक कोई एक मैगजीन ले लेता है और उसी मैगजीन से पढ़ता है कि इसी से हम करंट अफेयर्स कर लेंगे। तो करंट अफेयर्स अचानक जो उन पर भारी पड़ जाता है, है ना। तो करंट अफेयर्स की तैयारी के लिए सबसे बड़ा जो सोर्स है आप वो करो कि न्यूज, डेली न्यूज। भले आप न्यूज चैनल देखो टीवी पर या फिर डेली न्यूज़पेपर पढ़ो या कुछ करो, लेकिन डेली न्यूज देखो, वर्तमान में हमारे देश में क्या हो रहा है नहीं हो रहा है, इससे अवेयर रहो। समझ में आ रहा है? जो भी वर्तमान में घटनाएं हो रही है उसको जानो। ऐसा कि नहीं कहा जाता ना कि कुएं का मेढक बन के कोई फायदा नहीं है, क्या हो रहा है नहीं हो रहा है, ये सब चीज को जानना चाहिए, है ना। तो इसी को कहते हैं तो करंट अफेयर्स। ये चीज आप लोगों को पता ही नहीं तो आप एग्जाम कैसे निकालोगे कि आप क्या हो रहा है नहीं हो रहा है, देश में स्थिति क्या है, क्या ऐसा कंडीशन है नहीं है, तो ये आपको जानकार होना चाहिए। और पीछे पहले क्या हो चुका है और अभी क्या क्या हो रहा है, आप लोगों को दोनों चीज की जानकारी होनी चाहिए। तो क्या करना होगा कि करंट अफेयर्स के लिए डेली कोई एक न्यूज़पेपर आप लोग पढ़ते रहो। या हम झारखंड के हैं तो झारखंड का एक न्यूज़पेपर पढ़ो, ठीक है, प्लस एक नेशनल लेवल का आप न्यूज़पेपर पढ़ो, राष्ट्रीय संस्करण, ठीक है। उस पे पूरा झारखंड का एक कवर हो जाएगा और इस पे पूरा देश का कवर हो जाएगा और इसी पे विदेश का भी न्यूज सब रहता है और पूरे वर्ल्ड का हम लोग इसी से कवर करेंगे। समझ में आ रहा है? तो ये आदत बनाने के लिए हम बता रहे हैं। धीरे धीरे जैसे जैसे बढ़ोगे आप लोगों को खुद पता चलेगा कि हमको ये चीज पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। संविधान जानने के लिए हम लोगों को इंडियन पॉलिटी बुक पढ़ना पड़ेगा, भारत का इतिहास जानने के लिए इठो बुक पढ़ना होगा, ये चीज जानने के लिए इठो पढ़ना होगा। लेकिन शुरू तो करो पहले, पहले शुरू तो करो, तब ना आप समझ पाओगे कि क्या जरूरत है, कहां क्या है, नहीं है। तो ये चीज आप लोगों को दो चीज कंप्लीट करना है जो कि किसी भी विद्यार्थी का कभी कंप्लीट होता ही नहीं है, है ना। जैसे जैसे रिक्वायरमेंट होती है वैसे वैसे विद्यार्थी चलता जाता है। ये दो पोर्शन ऐसा है जो आज तक मुझे नहीं लगता कि किसी भी विद्यार्थी ने कंप्लीट किया होगा और कोई लगभग कंप्लीट नहीं कर पाएगा, क्योंकि ये जो है एक समंदर है, समझ में आ रहा है। और सिलेबस के अनुसार इस समंदर से हम लोग उठा लेते हैं जल लोटा भर। जैसे कि मान ले यूपीएससी की तैयारी करेंगे तो हम सब थोड़ी पढ़ेंगे, स्टैटिक पोर्शन और डायनामिक पोर्शन सब नहीं पढ़ेंगे। इस पे यूपीएससी का जो सिलेबस है उसको पढ़ेंगे, जेपीएससी का जो सिलेबस है उसको पढ़ेंगे, यानी जिस एग्जाम का प्रिपरेशन करोगे उससे इसको छांट के पढ़ोगे, समझ में आ रहा है। लेकिन अभी आपने ऐसा कुछ सोचा ही नहीं कि मुझे किस एग्जाम की प्रिपरेशन करनी है, तो आप लोगों को शुरुआत इसी से करना है। एक लूसेंट बुक ले लेना और करंट अफेयर्स के लिए डेली न्यूज़पेपर पढ़ना, जानना कि आसपास हमारे क्या हो रहा है नहीं हो रहा है, ये सब चीज जानना जरूरी है। इसके बाद आप सोचोगे कि जिस चीज की हम तैयारी करेंगे इसके बाद उसका सिलेबस देखोगे कि उसके सिलेबस के अंदर क्या है नहीं है, तो जो सिलेबस के अंदर है उसी से उठाएंगे हम लोग स्टैटिक पोर्शन, और जो सिलेबस के अंदर है उसी से हम लोग उठाएंगे डायनेमिक पोर्शन, है ना। जैसे कि अब यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो, ठीक है, तो अब स्पोर्ट वाला न्यूज आप लोग को पढ़ने की कोई जरूरत नहीं, नहीं है, क्योंकि यूपीएससी के सिलेबस में स्पोर्ट का जो है कोई मतलब पूछा नहीं जाता है न्यूज, करंट अफेयर्स में भी या फिर GK जीएस में ये सब चीज नहीं पूछा जाता है, समझ में आ रहा है। जैसे स्पोर्ट में, ओलंपिक में या फिर ये सारी चीजें उतना ज्यादा मायने नहीं रखता। तो हर चीज का एक अपना अपना सिलेबस होता है, समझ में आ रहा है। इस पे ज्यादातर आप लोगों को इंडियन पॉलिटी पढ़ना पड़ेगा, और भी कई चीजें होती है जो कि इंडियन हिस्ट्री है, इंडियन नेशनल मूवमेंट है, इन सब चीज की जानकारी होनी चाहिए। करंट अफेयर्स होना चाहिए, कौन सा लॉ निकला, सरकार की कौन सी पॉलिसी निकली, और वर्ल्ड लेवल पे क्या हो रहा है, कौन सा देश कौन सा पॉलिसी अपना रहा है, कहां एटॉमिक एक्सपेरिमेंट्स हो रहे हैं, इन सब चीज की जानकारी होनी चाहिए। तो हर एग्जाम का अपना एक अलग सिलेबस है, ssc का अलग सिलेबस है, यूपीएससी का अलग है, बैंकिंग का अलग है, railway का अलग है, सब चीज का अपना अपना एक सिलेबस है। लेकिन शुरुआत आप लोगों को करना पड़ेगा, उसके अंदर की जानकारी लेने के लिए कदम को पहले बढ़ाना पड़ेगा, तब आप अंदर जा पाओगे और जान पाओगे कि अंदर क्या है। बाहर से तो बहुत आप लोगों को बड़ा चौड़ा दिख रहा है, लेकिन पहले अंदर कदम तो रखो, खुद पता चलेगा आप लोगों को कि करना मुझे क्या होगा, मुझे क्या नहीं करना होगा, ठीक है। तो उम्मीद करूंगा आप लोगों को यहां समझ में आ गया होगा। तो अभी क्या करना है, एक लूसेंट बुक ले लीजिएगा आप लोग और करंट अफेयर्स के लिए डेली न्यूज पढ़ना शुरू कर दीजिए। एक महीना तक करते करते आप लोगों को पता चलेगा कि मुझे क्या पढ़ना चाहिए, क्या नहीं पढ़ना चाहिए। और स्टार्ट करके जरूर देखना और मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि आपने स्टार्ट किया कि नहीं किया। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।